दोस्तो गणेश चतूरती आने वाली है और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमें गणेश चतूरती के दिन ऐसे कौन से छे टोटके करने चाहिए जिससे के हमारी किस्मत चमक जाए दोस्तो हर साल भाद्रपर्दमास के सुकल पक्ष पर गणेश चतूरती का त्योहार बड़े ही धूम धाम से मनाया जाता है गणेश उत्सव का ये पर्व दस दिनों तक मनाया जाता है सारे देपताओं में भगवान गणेश प्रथम पूज देपता माने जाते हैं चतूरती के दिन ही गणपती का जन्म हुआ था जो तिस सास्तर के अनुसार इस दिन कुछ खास टोटके करके आप अपनी किसमत को चमका सकते हैं इनके प्रभाव से स्री गणेश की करपा प्राप्त होती है और भक्तों की सारी मनोकामनाय पूर्ण होती है आये जानते हैं इन टोटकों के बारे में गणेश चतूरती के दिन स्री गणेश का अविशे करना बहुत ही शुब माना गया है चतूरती के दिन गणेश जी का अविशे करने से उनकी करपा शीग्र प्राप्त होती है गणेश जी के अवशेक के बाद गणपती अथर्व शीर्ष का पाठ जरूर करना चाहिए अब देखते हैं दोस्तो अगला टोट का सास्त्रों में गणेश यंत्र बहुत ही चमतकारी यंत्र बताय गया है चतूरती के दिन इसकी इस्थापना करना विशेश फलदाई होता है घर में इस यंत्र की इस्थापना और पूजा करने से घर में किसी तरीकी पुरी सक्ति का प्रवेश नहीं होता है अब देखते हैं दोस्तो अगले टोट के को लंबे समय से किसी समस्या से परिशान है तो गणेश चतुर्ती के दिन हाती को हराचारा खिलाएं भगवान गणेश के मंदर जाकर उनसे प्रार्तना करें हाती को हराचारा खिलाने से इन परिशानियों का अंत जरूर होता है अब देखते हैं दोस्तो टोटका नमर चार धन सम्मद्धी दिक्कनों को दूर करने के लिए गणेश चतुरती के दिन इस नान के बाद भगवान स्री गणेश को गुण और सुद्ध घी का भोग अवश्च लगाना चाहिए इसके बाद इस भोग के परसाद को गाई को खिला दें यहाँ उपाय धन सम्मद्धी समस्याओं को दूर करता है अब जानते हैं दोस्तो टोटका नमर चे को विवाँ में परिशानी आ रही हैं तो गणेश चतूरती के दिन ब्रत रखें और बपा को माल पूए का भोग लगाएं इससे सीग्र ही विवाँ का योग बन जाता है गणेश चतुर्ती के दिन भगवान स्री गणेश को पीले रंकी मिठाई का भोग लगाना भी शुब माना जाता है तो दोस्तो ये थे कुछ ऐसे च्छे ठोटके जिने आप आसानी से करके अपनी किस्मत को चमका सकते हैं ये आपको जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं